दोस्तों यदि आपके मोबाइल में इंटरनेट बहुत ही ज़्यादा स्लो चलता है तो दोस्तों आज के आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, आप अपने फोर जी सिम में फाइव जी जैसा इंटरनेट चला सकते हो। क्योंकि दोस्तों आप सभी लोगों को पता है जैसे कि इंडिया में फाइव जी इंटरनेट की टेस्टिंग चल रही है, बीटा टेस्टिंग चल रही है, तो आप उसको अभी अपने मोबाइल में यूज कर सकते हैं फोर जी सिम के साथ ही। बस केवल आपको अपने मोबाइल में कुछ सेटिंग करनी है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके बाद दोस्तों जब तक लॉन्च होगा जब तक आप उसकी स्पीड को पहले से ही बीटा में यूज करके देख सकते हो। इसमें कोई फेक नहीं है, ये एक रियल मेथड होगा। ओके, बस जरूरत है आपको इसको अपने मोबाइल में अप्लाई करने की। और हाँ, इस चीज़ से भी आप बिल्कुल भी मत घबराना कि आपके पास कौन सा सिम है, किस कंपनी का मोबाइल है। आपके पास कोई भी कंपनी का मोबाइल हो, किसी भी कंपनी का सिम हो, आपको मैं सभी के लिए बता दूंगा आपको करना क्या है। लेकिन वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना है, ध्यान से समझना है। अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर करना है इस वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है। चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों यदि आप भी चाहते हैं अपने फोर जी मोबाइल में फाइव जी जैसे इंटरनेट को यूज करना और दोस्तों फोर जी सिम में भी फाइव जी जैसे इंटरनेट को यूज करना, ओके, उसके जैसी स्पीड ही आपको मिले, तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में दो सेटिंग को कर लेना है। जैसे आप ये दो सेटिंग कर लेते हो दोस्तों, आपका मोबाइल फुल स्पीड से इंटरनेट को चलाना स्टार्ट कर देगा और दोस्तों आप चौंक जाएंगे और जो आपकी प्रॉब्लम है मोबाइल की, जो इंटरनेट स्लो चलता है, वो भी आपकी दूर जो है हो जाएगी। अब दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको अपने मोबाइल की यहाँ पर सेटिंग में जाना है। इस तरीके से सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर एक सेटिंग रहती है दोस्तों कनेक्शन नाम से, कनेक्शन वाले सेटिंग में चले जाएंगे आप। यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी mobile network. Mobile network setting में जाना है। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी देखने को access point name A P N. आपको नया ए पी एन बनाना है फाइव जी बीटा टेस्टिंग का। दोस्तों मैं पहले भी बहुत सारे फाइव जी बीटा टेस्टिंग के ए पी एन आपको बता चुका हूं, लेकिन ये चेंज होते रहते हैं। और पहले आप सभी को पता है बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है लोगों को, बहुत ही अच्छी स्पीड से इंटरनेट अभी भी चला रहे हैं। ये नया ए पी एन आया है निकल कर फाइव जी बीटा का, तो इसको भी एक बार ट्राई जरूर करके अपने इंटरनेट की स्पीड को बढ़ा लीजिएगा। तो यहाँ पर अगर आपको करना क्या है, पहले नंबर की सेटिंग करनी है, दूसरे नंबर पर आपको क्या करना है, यदि वो काम नहीं करेंगे तो फिर दोस्तों ये कंपेटेबल नहीं होगा आपके मोबाइल के साथ। ओके, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो यहाँ पर जाना है एक्सेस पॉइंट नेम में। जैसे कि दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐड का, तो आपको ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एक नया ए पी एन क्रिएट करना है। नया ए पी एन आप कैसे क्रिएट करेंगे थोड़ा ध्यान से देखना। यहाँ पर सबसे पहले आपको एक सेटिंग मिलती है नेम की, तो नेम में दोस्तों आपको क्या लिखना है, यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना है फाइव, कैपिटल में लिखना है जे स्पेस, इसके बाद यहाँ पर आपको डालना है B A T A five G beta, okay, इसके बाद स्पेस यहाँ पर टू पॉइंट यहाँ पर आपको लगाना है ओ। जैसे आप कर देते हैं five G beta two point O, इसके बाद यहाँ पर करना है ओके। यहाँ पर आपको मिलता है A P N, A P N पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखना, यदि आपके पास jio का सिम है तो यहाँ पर आप लिखेंगे jio नेट, यदि आपके पास vi का सिम है तो यहाँ पर vi net, airtel का सिम है तो airtel नेट।
कोई भी कंपनी का सिम हो बाद में नेट लगा देना है, स्पेस नहीं देना है। कुल मिला के बात ये है। ओके, जैसे आप ये काम कर देते हो उसके बाद आपको करना है यहाँ पर ओके। ओके करने के बाद यहाँ पर पूछता है प्रॉक्सी, इसमें आपको नोट सेट रखना है, कुछ नहीं डालना है। पोर्ट आएगा, पोर्ट में आपको कुछ नहीं डालना है। इसके बाद आएगा यहाँ पर यूजर नेम, यूजर नेम पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डालना है फाइव कैपिटल में जी स्पेस, यहाँ पर डालना है आपको H E X A hexa. Okay, ये सभी कैपिटल में लिखना है। Okay, H E X A five G hexa, इसके बाद यहाँ पर लिखना है आपको बीटा। जैसे आप यहाँ पर लिख देंगे फाइव जी हेक्सा बीटा, इसके बाद आप कर देंगे ओके। तो यूजर नेम आपका हो गया फाइव जी हेक्सा बीटा। इसके बाद पासवर्ड में आपको कुछ नहीं करना है। सर्वर मेन रहता है तो सर्वर जो रहेगा दोस्तों गूगल का ही रहेगा, जैसे कि हमने पिछले वाले में डाला था। ओके, तो यहाँ पर हम डालेंगे W W dot G double O G L E Google dot com. Okay, ध्यान रखना इसको आप कैपिटल में भी डाल सकते हो, स्मॉल लेटर में भी डाल सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। ओके, यहाँ पर कर देंगे ओके। जैसे आप सर्वर डाल लेते हो उसके बाद आता है एम एम एस सी, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। एम एम एस प्रॉक्सी आएगा, कुछ नहीं करना है। एम एम एस पोर्ट आएगा, इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है। एम सी सी आएगा, कुछ नहीं करना है। एम एन सी आएगा, कुछ नहीं करना है। ऑथेंटिकेशन टाइप आएगा, इसमें आपको क्या करना है, सबसे नीचे वाला रहता है पी ए पी और सी एच ए पी, इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ये सेटिंग हो जाती है इसके बाद आएगा ए पी एन प्रोटोकॉल, इस पर आपको क्या करना है, नीचे वाला करना है। इससे पहले ए पी एन टाइप, इसको आपको डिफॉल्ट ही रहने देना है। Okay, A P N roaming protocol आएगा, इसको भी सबसे नीचे वाला I P V four I P V six पर ही क्लिक करना है। इसके बाद जो मेन सेटिंग रहती है दोस्तों रहती है बैरियर सेटिंग, तो बैरियर सेटिंग पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर सबसे ऊपर के तीन को सेट कर देंगे। Okay, L T, H S P A P and H S P A, जो कि हमने पहले ही सेट कर दिया था, लेकिन यहाँ पर आपको वेरीफाई करना है। ओके, जैसे ये हो जाता है इसके बाद यहाँ पर करेंगे आप ओके। अब दोस्तों आपकी सभी सेटिंग मोस्टली कंप्लीट हो चुकी है। अब आपको सेकंड नंबर की सेटिंग करनी है। सेकंड नंबर की सेटिंग करने से पहले आप ये जो आपने इतनी लंबी चौड़ी यहाँ पर सेटिंग करी है, एक नया ए पी एन बनाना है, आप इसको अपने मोबाइल में सेव कर देंगे। सेव कैसे करेंगे, यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे ऊपर की साइड, यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है आपको सेव करने का, सेव पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर जैसे आप आएंगे, आप इस ए पी एन को सबसे पहले एक्टिवेट करेंगे सेकंड सेटिंग करने से पहले अपने मोबाइल के अंदर। एक्टिवेट कैसे होता है दोस्तों ए पी एन, अब थोड़ा ध्यान से देखना। ए पी एन को एक्टिवेट करने के लिए दोस्तों आपको करना क्या रहता है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर five G beta two point O आ रहा है, यहाँ पर ये गोला है, इस गोले पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये टिक हो चुका है। अब इसका मतलब है ये मोबाइल में एक्टिवेट हो चुका है। अब दोस्तों जैसे ही ये एक्टिवेट हो जाता है, अब आपको अपने मोबाइल में सेकंड नंबर की सेटिंग करनी है। सेकंड नंबर की सेटिंग क्या है दोस्तों, जो आपने नया ए पी एन बनाया ये कंपेटेबल होगा सभी मोबाइल के साथ। इसलिए मैं बोल रहा हूँ यदि ये काम आप करेंगे तो आपके पास कोई भी कंपनी का मोबाइल हो, कोई भी सिम हो, फाइव जी टेस्टिंग का मजा आप उठा सकते हो। ओके, ये दोस्तों one hundred one percent working real method है, आप इसको ट्राई करके जरूर देखना एक बार। ओके, यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक एप्लीकेशन का लिंक दूंगा, उस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करेंगे। आप देख सकते हो ये कुछ एप्लीकेशन है जो इस तरीके से ओपन जो है हो जाएगी। यहाँ पर पूरी पृथ्वी का आ रहा है, ओके, यहाँ पर ग्लोब आ रहा है पूरा बना हुआ, ओके। तो इस तरीके से ये एप्लीकेशन ओपन होगी। यहाँ पर देख सकते हो कितना मस्त यहाँ पर यूजर इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, एक सेटिंग को ओपन करना है, ओके। वो क्या है, कीप अलाइव, यहाँ पर क्लिक करेंगे। बस दोस्तों आपको इतना सा ही काम करना है। ये जो सेटिंग है कीप अलाइव वाली, ये ऑन आपको कर देनी है, ओके। और आपको कुछ भी नहीं करना है। आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ पर ये कुछ सेटिंग है, ओके। यहाँ पर आप इनके हिसाब से एप्लीकेशन के थीम को चेंज कर सकते हैं, स्टार्टिंग स्क्रीन जो है वो कर सकते हैं, लेकिन इनका कोई यूज नहीं है, वो केवल एक तरह के फीचर है। मेन सेटिंग है कीप अलाइव, यानी कि जो आपका इंटरनेट कनेक्शन है वो जिंदा रहे, वो टूटे ना, ओके। ये काम रहती है दोस्तों। इस एप्लीकेशन को रखेंगे आप बैकग्राउंड में रनिंग, ओके। जैसे ही आपको फास्ट इंटरनेट चलाना है, गेम खेलना है स्पीड में, पिंग हाई, बिल्कुल दोस्तों प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी दोस्तों आपके, ओके। यहाँ पर अब जैसे ही ये सारा काम हो जाएगा, एक बार आपको क्या करना है दोस्तों, अपने मोबाइल को इस तरीके से यहाँ पर रिस्टार्ट पर क्लिक करना है, रिस्टार्ट जो है कर देना है। जैसे ही आपका मोबाइल स्टार्ट होगा फिर आपको क्या करना है देखिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर फोन रिस्टार्ट हो चुका है, फोन रिस्टार्टिंग आ रहा था, ओके। और यहाँ पर जो मोबाइल की एप्लीकेशन है वो भी आनी स्टार्ट हो चुकी है। और जो मेन चीज़ है वो है ऊपर की साइड आप देखेंगे नेटवर्क, ओके। नेटवर्क जो है फुल स्पीड में आ चुका है, ओके। अब यहाँ पर दोस्तों अब जब आप अपने मोबाइल में इंटरनेट चलाएंगे तो आपको फुल स्पीड में इंटरनेट देखने को जो है मिलेगा। लेकिन ध्यान रखना दोस्तों, मोबाइल को स्विच ऑफ करके ऑन जरूर से कर देना है एक बार, ओके। और दोस्तों इसको प्रैक्टिकली करके देखना अपने मोबाइल के अंदर, बहुत ही लाजवाब चीज़ है ये, ओके, चौंक जाएंगे आप, ओके। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी, कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो को शेयर जरूर करना दोस्तों, सभी लोगों की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, ओके, कुछ नया सीख पाएंगे मार्केट में क्या चल रहा है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी, कुछ नया सीखने को मिलेगा तो वीडियो को प्यारा लाइक करना। तो ये था इस वीडियो में, नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।